हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। This is sanjay kumar, आप देख रहे हैं स्मार्ट स्टडी। पिछले वाले लेक्चर में हमने आपको इसके पहले वाला जो आपका पॉइंट था वो मैंने डिस्कस किया था, ठीक है। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं एवोपरेशन, ओके, जिसको कहते हैं हम हिंदी में वाष्पन। वाष्पन होता क्या है ये हम आज देखने वाले हैं, ठीक है। The process of conversion of water into its vapour is called evaporation. जो वाष्पन होती है, कोई भी जल, जल को उसके वाष्प में परिवर्तन करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं हम? वाष्पन कहते हैं। और इंग्लिश में है क्या? The process of conversion of water into its vapour is called evaporation. Okay, so वाष्पन होता क्या है ये, तो ये हम देखने वाले हैं इसमें। एवोपरेशन क्या होता है, आप एक एक्टिविटी के करें आपको पता चल जाए क्या होता है एवोपरेशन। देखिए आपको क्या करना है कि कुछ जो है सॉल्ट लेना है, ठीक है, अप्रोक्स 2 स्पून सॉल्ट लेना है। उसके बाद आपको वाटर लेना है, एक बीकर लेना है। आपको मैं बीकर दिखाता हूँ। इस बीकर में आपको क्या करना है, सॉल्ट और वाटर, वाटर को दोनों को मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद क्या करना है, आपको उसमें डालना है। अब देखें क्या, क्या इनका रंग जो है या फिर कलर जो है वो चेंज हो रहा है, ये देखना है। अब क्या करना है, जब इसको आपने थोड़ी देर तक मिलाया, मिलाने के बाद क्या करेंगे आप, इसको बॉयल करना शुरू कर देंगे, ठीक है। बॉयल करना शुरू करेंगे, ये देख रहे हैं आप फ्लेम जल रही है और इसे बॉयल करना हमने शुरू किया। उसके बाद क्या हुआ, जब हमने बॉयल करना शुरू हुआ तो क्या इस प्रोसेस से हम वाटर और सॉल्ट को सेपरेट कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। इस प्रोसेस से हम जो है सेपरेट कर सकते हैं वाटर और सॉल्ट को। In this activity we use the process of evaporation to separate a mixture of water and salt. जो वाटर और सॉल्ट के मिक्सचर को हम क्या कर सकते हैं, एवोपरेशन प्रोसेस से अलग कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, मैंने बताया आपको। इसमें क्या करना है आपको, इसमें आप हीट प्रोड्यूस करेंगे। जब ये हीट प्रोड्यूस होगा तो इनमें से जो वाटर है वो कैसा कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा, वेपर में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा। जब ये वेपर में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा, अनटिल वाटर, जब तक इसके अंदर वाटर है तब तक ये किस में कन्वर्ट होता रहेगा, वेपर में। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद ये होगा जब ये पूरा का पूरा पानी वेपोराइज हो जाएगा, वेपोराइज वाष्पित हो जाएगा, तो उसके अंदर क्या बचेगा, जो हमारा सॉल्ट था, अमाउंट ऑफ सॉल्ट, वो रह जाएगा। तो क्या किया हमने, इससे, इससे हमने दोनों को सेपरेट कर लिया, वाटर भी सेपरेट हो गया और आपका सॉल्ट भी सेपरेट हो गया। अब बात आती है कि वाटर, वाटर कैसे सेपरेट हुआ। वाटर तो यहाँ से रिमूव हो गया है, हो गया ना, क्योंकि इवोपरेट होकर पता नहीं चला हमें कहाँ गया है, लेकिन वाटर कहाँ सेपरेट हुआ है, मीन्स हमारे पास तो सिर्फ सॉल्ट बच गया है, सॉल्ट बचा है ना, लेकिन वाटर कैसे हमारे पास आएगा। तो इनके लिए एक प्रोसेस करना है।
आपको करना क्या है, आपने देखा होगा कि जैसे चाय की केतली होती है ना, आपने देखा होगा, नहीं देखा है तो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, अभी दिखाता हूँ आपको मैं। इस तरह का आपको दिखाई दे रहा है, जस्ट इस तरह का हम जो यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या है कि हमने क्या किया, हमने सिंपल से बताया आपको कि इसके अंदर अगर सॉल्ट है तो सॉल्ट को हम, हमने क्या किया, दोनों सेपरेट कर लिया, लेकिन वाटर कहाँ गया, तो वाटर क्या करेंगे हम, उसको कंडेंस कर देंगे, कंडेंसेट कर, करेंगे, ठीक है। जैसे ही कंडेंसेट करना शुरू किए हम, वो वाटर कैसे फॉर्म में, ये जो वेपर कैसे फॉर्म में बनना शुरू हो जाएगा आपका, वो आपका लिक्विड के फॉर्म में बनना शुरू हो जाएगा। ओके, तो इनके लिए क्या करेंगे हम, इसको, इसको जो आपका वेपर था उसको क्या करेंगे हम, कंडेंसेट करेंगे, उसे ठंडा करेंगे हम, ठीक है। कंडेंसेट का मतलब होता है आपका संघनन, कंडेंसेशन का मतलब। तो हमने क्या किया, हमने क्या किया था इसके पहले जो पानी है उसको बॉयल किया था, बॉयल करने के बाद क्या किया, इनसे दोनों रिमूव हो गया, ठीक है। चलिए अब देखते हैं आगे क्या है। मैंने बताया था जो वेपोरेशन है, वेपोराइजेशन है, वो क्या है, the process of conversion of water into its vapour is called evaporation, ठीक है। आपको I hope समझ में आया होगा। मीन्स इसको हिंदी में कैसे कहेंगे, जल को उसके वाष्पन में परिवर्तन करने की प्रक्रिया को वाष्पन कहते हैं, ठीक है। अब देखते हैं, बात आती है कि जो सॉल्ट है वो कहाँ से आती है हमारे पास। आपके माइंड में क्वेश्चन आता होगा कि जो नमक है वो हमारे पास कहाँ से आता है। तो नमक जो होता है आप देखते हैं नियर the सी शोर जो होता है, समुद्र का किनारा या समुद्र के जल से हम नमक निकालते हैं। ओके, वो कैसे निकालते हैं, क्या उनको वेपर करते हैं? मैंने बताया कि सॉल्ट है वो पानी में मिक्स है, तो वो कैसे निकाला हमने, वेपराइज किया। तो क्या इतने अमाउंट में क्या हम वेपर कर सकते हैं, वेपराइज कर सकते हैं उसको? क्योंकि जो सी है, सी तो बहुत बड़ा है, क्या सभी को हम हिट कर, हिट कर इसके नीचे हम ये क्या करेंगे, इसको हिट करेंगे? नहीं कर सकते। तो इसके लिए क्या करते हैं, इसके लिए क्या करते हैं, आप देखे होंगे नियर the सी शोर, समुद्र किनारे क्या होता है कि वो एक इस तरह से बन, इस तरह से बना होता है एक, ठीक है। जैसे आप देखते होंगे कि फील्ड में बना होता है ना, फील्ड में बना होता है, उसी तरह से इसमें भी एक तरह से खटाल सा बनाया जाता है। इसमें बनाने का क्या मतलब है इनका, इनमें क्या करता है, कुछ गड्ढा सा बना दिया जाता है। उसके बाद जब ये पानी, समुद्र का जो ये पानी है, ये पानी जब वो आती है इसके किनारे में आती है और इसके अंदर जमा हो जाती है पानी, ठीक है। इसके अंदर पानी जमा होती रहती है और कुछ टाइम के बाद ये जमा हो जाती है। जमा होने के बाद क्या है, ये धीरे धीरे सनलाइट से क्या होना शुरू हो जाता है, वो वेपोराइज होना शुरू हो जाता है। मीन्स ये, ये वाला था, ये बना हुआ आपका, और यहाँ पे मान लें आपको सनलाइट है, तो सनलाइट से ये क्या होना शुरू होता है, वेपोराइज करना शुरू हो जाता है। जब वेपोराइज होना शुरू हो जाता है, वाष्पन होना शुरू हो जाता है, तो इसके नीचे का जो क्या सेटल डाउन हो जाता है, वो आपको क्या मिल जाता है, वो आपको सॉल्ट मिल जाता है। ओके, यही प्रोसेस का हमने अभी यूज़ किया था, हमने भी तो यही किया था, हमने भी क्या किया, इसका इसमें से वाटर को हमने क्या किया, रिमूव कर दिया। वाटर रिमूव करने के बाद नीचे क्या रह गया था, आपका सॉल्ट ही तो रह गया था, जिससे हमें सॉल्ट मिल गया था। ऐसे ही क्या करते हैं हम उसमें देखते हैं।
ओके, यहाँ तक शायद आपका क्लियर होगा। ओके, अब देखते हैं क्या, अब इनके लिए भी क्या करते हैं, ऐसा नहीं है कि हम इवोपरेट करने, इवोपरेट किए, इवोपरेट करने के बाद हमारे पास जो फ्रेश जो सॉल्ट वो मिल गया हमें, नहीं, फ्रेश सॉल्ट नहीं मिला। हम क्या करते हैं, हमारे पास जो, जो सी वाटर है, सी वाटर से हम सॉल्ट निकालते हैं, लेकिन उसमें क्या होता है कि वो कॉमन सॉल्ट जो है उनमें से हम इतना ईजिली नहीं निकाल सकते। जो हम खाने वाला जो हमारा है, जो हम खाते हैं सॉल्ट को, वो सॉल्ट कॉमन सॉल्ट हम नहीं निकाल पाते हैं इतना ईजिली। तो उसके लिए क्या है, उसके लिए क्या करते हैं हम फर्दर कुछ और भी प्योरिफिकेशन प्रोसेस करते हैं, ठीक है, कुछ और भी प्योरिफिकेशन प्रोसेस करते हैं, जिसके वजह से क्या करते हैं हम इजली उसे जो हमारा खाना जो नमक है वो खाने लायक हो जाता है। ओके, ये देखिए आपको गड्ढा से दिखाई दे रहा है, मैंने जो बताया था आपका ये दिखाई दे रहा है, ये सी जो आपका समुद्र है, इस समुद्र किनारे में यहाँ से ये पानी आया, पानी आने के बाद इस गड्ढे में इकट्ठा होना शुरू हुआ, इकट्ठा होना शुरू हुआ। उसके बाद जो वेपराइज होना सन के थ्रू क्या हुआ, ये वेपराइज हुआ, वेपराइज होने के बाद इसके नीचे आपको दिखाई दे रहा होगा ये सेटल डाउन हो गया क्या आपका सॉल्ट। ओके, तो ये प्रोसेस होता है आपका सॉल्ट निकालने का। लेकिन इसमें भी क्या है कि आपको जो है कॉमन सॉल्ट नहीं मिलता है, जिसके कारण आप इसे अभी यूज़ नहीं कर सकते। इसके बाद फर्दर रिपीटेशन होता है, इनके बाद प्योरिफिकेशन होता है। तो हम कुछ मेथड देखते हैं सेपरेशन का, ठीक है, कैसे कैसे हम क्या क्या सेपरेट कर सकते हैं, क्या क्या अलग कर सकते हैं। We have studied some method for separation. हमने अभी क्या पढ़ा, सेपरेशन का मेथड पढ़ा था। सेपरेशन का मेथड में क्या पढ़ा था हमने, हैंड पिकिंग पढ़ा था। उसके बाद हमने क्या पढ़ा था, थ्रेसर का, थ्रेसिंग वाला हमने पढ़ा था, पढ़ा था ना, इवोपरेशन पढ़ा। तो ये सब प्रोसेस था आपका जो आपने अभी पढ़ा थोड़ी देर पहले ही। अब बात आती है कि इनके अलावा भी अगर दो ऐसे फाइन पार्टिकल ले लें हम, फाइन पार्टिकल मतलब बिल्कुल ऐसे बारीक सी जो बिल्कुल हम अलग नहीं कर सकते। जैसे हम बात कर लें सैंड एंड साल्ट का, जो सैंड है और साल्ट है, आपका जो बालू है और हम नमक की बात कर रहे हैं, तो अब इसे कैसे सेपरेट करेंगे? हमने इसके पहले पढ़ा था, हमने इसके पहले क्या पढ़ा, हैंड पिकिंग पढ़ा था, उसके अलावा भी बहुत सारे मेथड पढ़ा था हमने, पढ़ा था ना। तो क्या हैंड पिकिंग से हम इसे सेपरेट कर सकते हैं, हाथ से अलग कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। तो हाथ से अलग नहीं कर सकते हैं तो कैसे अलग करेंगे हम, बात ये आती है ना। यहाँ पर क्या है, सैंड भी है और साल्ट भी है, तो हम इस प्रोसेस में क्या करेंगे, फर्दर वही प्रोसेस रिपीट करेंगे। कैसे प्रोसेस रिपीट करेंगे, इसके लिए क्या करना होगा, आपको एक बीकर लेना होगा, ठीक है। बीकर के बल जगह पे क्या ले सकते हैं आप, ये वाला जो मैंने प्रोसेस बताया था ये भी ले सकते हैं आप। इसको क्या करेंगे आप, इसमें पहले तो आपने क्या किया, मैंने आपको पहले क्या बताया इसके पहले कि जो सॉल्ट और वाटर को कैसे अलग करेंगे। इसमें क्या है, वो इसमें आपका जो वाटर सॉल्ट और सैंड। तो अभी क्या मिक्स है, अभी तो सैंड और सॉल्ट मिक्स है। तो इसमें से क्या करेंगे हम, इसमें से पहले तो ये है कि इन दोनों में से कोई एक को सेपरेट करेंगे, फिर उनसे वाटर को सेपरेट करेंगे। मीन्स अभी बात आती है अगर सैंड और सॉल्ट को मिक्स है, ये दोनों मिक्स है, इनको सेपरेट करना है तो क्या करेंगे हम, क्या करेंगे कि वाटर में क्या करेंगे, पहले इन दोनों को मिक्स कर देंगे। जो mixture of salt and sand है, जो मिक्सचर बना, मिश्रण बना हुआ है नमक और बालू का, उसको क्या करेंगे हम पानी के साथ घोलना शुरू करेंगे। हमने घोल दिया। घोलने के बाद आपको क्या पता है कि सॉल्ट तो ईजिली डिजोल्व हो जाएगा उसमें, नमक जो है ईजिली घुल जाएगा ना, तो नमक उसमें घुल गया, बाकी क्या रह गया, क्योंकि ये तो इमिसेबल है, ये तो घुलेगा नहीं जो सैंड है आपका। तो क्या हो गया कि वाटर में आपको सिर्फ दिखाई देगा, अब क्या सैंड दिखाई देगा, क्योंकि आपको पता है वाटर के साथ साल्ट जो है वो मिक्स हो गया है। तो जब वाटर के साथ सैंड दिखाई देगा तो आपको मैंने बताया था एक प्रोसेस था वो फिल्ट्रेशन बताया था ना, सीव से भी कर सकते हैं या फिर फिल्टर पेपर से भी कर सकते हैं। तो आप क्या करेंगे, फिल्ट्रेशन की हेल्प से क्या करेंगे, सैंड को सेपरेट कर लेंगे, ठीक है। तो अब आपका क्या हो गया, सैंड हो गया सेपरेट, मीन्स सैंड अलग हो गया और वो आपका जो वाटर है वो अलग हो गया। अब वाटर में भी तो मिक्स है, वाटर में क्या था, वाटर के साथ क्या था, इनके साथ सॉल्ट था, सॉल्ट था ना, क्योंकि सॉल्ट तो इनके साथ ही मिक्स हो गया था वाटर के साथ, तो वाटर के साथ अब भी सॉल्ट है। हमें क्या करना था, सैंड और सॉल्ट को अलग करना था, अभी तो इसके साथ वाटर है। अब इन दोनों को अलग करेंगे, इन दोनों को अलग कैसे करेंगे, इसके पहले वाला जो मैंने आपको फिगर दिखाया था उसमें क्या था, उसमें भी तो यही था, उसमें भी सेम ही था ना कि सैंड को हमने क्या, किस सॉरी सॉल्ट को हमने क्या किया था, वाटर से अलग किया था। इसके लिए देखिए आपको एक प्रोसेस करना है, वही कंडेंसेशन वाला प्रोसेस है, फर्दर रिपीट करना है। आप एक ये वाला चाय बनाने वाला केतली ले लें, उसका क्या करें, इसको इसके अंदर आपने क्या किया, मिक्सर डाल दिया है। किस चीज़ का मिक्सर डाला है अभी आपने, वाटर का और सॉल्ट का डाल दिया है। डालने के बाद आप इसे इवोपरेट करेंगे अंटिल जब तक इसके अंदर वाटर है। आपने इवोपरेट करना शुरू किया। अब जो ये वेपर है, ये वेपर कैसा होता है, बिल्कुल गर्म होता है ना, हॉट होता है। तो इसे हम जैसे ही वेपर को कोल्ड करना, कोल्ड करना शुरू कर देंगे, जैसे ही कोल्ड करना या कूल करना शुरू कर देंगे उसको, कूल करते ही ये कैसा बनना शुरू हो जाएगा, ये वाटर बनना शुरू हो जाएगा। तो वो कूल कैसे करेंगे, इसलिए हमने क्या किया है, इस अब कोई यूटेंसिल दिखाई दे रहा है, इस बर्तन के ऊपर हमने क्या किया, कुछ जो ये रखा आइस क्यूब रखा है, ठीक है, कुछ हमने क्या रखा है, आइस क्यूब रख दिया है, जिसकी वजह से क्या है वो ईजिली ये कूल हो जा रहा है वाटर, ठीक है। तो वेपर कूल होकर के क्या बन गया, ये वाटर बन गया है। मीन्स इन ये वाटर आपका सेपरेट हो गया अंटिल जब तक इसके अंदर वाटर ये वेपर बनता रहेगा। ओके, वेपर ये वाटर सेपरेट हो गया। आपको पता है जब वाटर ये इनका जो वाटर सेपरेट हो जाएगा तो इसके अंदर क्या रह जाएगा बाकी, इनके अंदर बाकी रह जाएगा सॉल्ट। तो हमने क्या किया, हमने ईजिली इससे सॉल्ट भी निकाल लिया है, वाटर भी निकाल लिया है और हमने इसके पहले सैंड भी निकाल लिया था। मीन्स अब हमने सैंड को भी अलग कर दिया, सैंड के साथ साथ सॉल्ट को भी अलग कर दिया। ओके, सो इस मेथड से हम क्या कर सकते हैं, सैंड और सॉल्ट को अलग अलग कर सकते हैं।
अब जो प्रोसेस बताया था मैंने, कन्वर्जन, जो आपका कन्वर्जन हुआ था वाटर वेपर इनटू लिक्विड, अगर वाटर वेपर लिक्विड में चेंज होगा तो उसको क्या कहेंगे हम, कंडेंसेशन कहेंगे, जिसको हिंदी में कहते हैं हम संघनन कहते हैं। ओके, इसका कैसे आप लिखेंगे, the process of conversion of water, water vapour into liquids, the process of conversion of water vapour into liquids form is called condensation. Means जलवाष्प से उनकी द्रव अवस्था में परिवर्तन करने की प्रक्रिया क्या कहते हैं हम, संघनन कहते हैं। यहाँ तक आपका क्लियर है। Did you ever see water drop condensates under a plate that has been use to cover a vessel containing milk that has just been boiled? बात ये आती है कि अब जब आप ये देखते हैं, आपने घर पे देखा होगा दूध को उबलते हुए, जब आप एक यूटेंसिल में बर्तन में रख के दूध को उबालते हैं तो उबालने के बाद देखते हैं कि उसके ऊपर जो बर्तन रखा था आपने, ढक्कन रखा था, उनके ऊपर कुछ वाटर ड्रॉपलेट्स आना शुरू हो जाता है, पानी की बूंदें बननी शुरू हो जाती है। वो किसके बिहाफ पे होती है? वो भी कैसा होता है आपका, कंडेंसेशन के थ्रू ही होता है। क्यों होता है? क्योंकि आपने पानी अभी दूध को बॉयल किया, कुछ टाइम के लिए छोड़ दें, जब ये ठंडी होनी शुरू हो जाएगी यूटेंसिल तो आप देखेंगे उसके अंदर वाटर ड्रॉपलेट्स बनना शुरू हो जाता है केटल के अंदर, जो केतली है ये बना हुआ। ठीक है, आई होप आपको समझ आया होगा। अब देखते हैं क्या था इनका, मैंने बता दिया आपको सेपरेट करना कैसे कर दे किया, किया था हमने सेपरेट, सेपरेट सॉल्ट को और सैंड और वाटर का यूजिंग कौन सा मेथड से यूज़ किया था मैंने, मैं इसमें बताना आपको कौन सा मेथड से यूज़ किया था मैंने। डिकेंटेशन यूज़ किया था और फिल्ट्रेशन और एवोपरेशन मेथड यूज़ किया था। ठीक है, ये सब मेथड मैंने यूज़ किया इनको सेपरेट करने के लिए। Separate, separate salt, sand and water using process of decantation. Decantation process मैंने यूज़ किया पहला, फिर फिल्ट्रेशन प्रोसेस मैंने यूज़ किया, फिर evaporation and condensation process use किया, किया ना। चलिए ये हो गया आपका कंप्लीट। अब बात करते हैं किस चीज़ का, तो पहले देखिए इनका हिंदी बता दूं मैं आपको, फिर आप कंफ्यूज ना हो जाएं। डिकेंटेशन का मतलब आपका क्या था ये देखना है, फिल्ट्रेशन का मतलब क्या था और बाकी इनका देखते हैं। तो डिकेंटेशन का मतलब क्या था, निस्तारण। क्या था आपका, निस्तारण। फिल्ट्रेशन का मतलब क्या था आपका, फिल्टर करना, फिल्टर करना निस्यंदन। और एवोपरेशन का मतलब था आपका वाष्पन, और कंडेंसेशन का मतलब था संघनन। ओके, सो आई होप आप लोगों का क्लियर होगा। अब देखते हैं आपका नेक्स्ट पॉइंट। अब इसके बाद बात आती है जैसे कि ये जो बूझो है वो उसने क्या किया, उसने भी एक एक्टिविटी किया। एक्टिविटी कैसे किया उसने, उसने क्या किया, एक पूरा का पूरा पैकेट जो है सॉल्ट का, नमक का जो पैकेट है, उसने क्या किया, कुछ अमाउंट ऑफ वाटर में मिक्स कर दिया। मिक्स करने के बाद देखा उसने कि वापस से वो जो जितना सॉल्ट है वो उसने रिकवर नहीं कर पाया। क्यों नहीं कर पाया रिकवर, उसका रीज़न है, क्यों नहीं कर पाया बताइए आप।
चलिए यही पता चलेगा आपको क्यों नहीं कर पाया। अब देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट क्या है। Can water dissolve any amount of a substance? क्या कोई भी जो मतलब क्या जल जो है किसी भी पदार्थ का कितनी मात्रा में घोल सकते हैं क्या? नहीं। आपको पता है कि अगर हम बात करते हैं सॉल्ट की तो पानी की जो आपको वाटर का जो, जो आपका अमाउंट है वो कैसा होना चाहिए, वो मैक्सिमम होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए। किन से अगर कंपेयर करें हम तो सॉल्ट से, क्योंकि पानी में ही सॉल्ट डिजोल्व होता है ना, सॉल्ट में पानी डिजोल्व तो होना नहीं है, नहीं होना ना। तो इसलिए क्या करते हैं हम मैक्सिमम वाटर लेवल लेते हैं, पानी की मात्रा ज़्यादा लेते हैं, जिस वजह से वो ईजिली उसमें डिजोल्व हो जाए। उसके बाद फर्दर हम रिपीटेशन प्रोसेस करेंगे, कौन सा, एवोपरेशन, वाष्पन का प्रोसेस रिपीटेशन करेंगे, फिर कंडेंसेशन होगा, जिससे हम वाटर एंड सॉल्ट को अलग-अलग कर सकते हैं संघनन और वाष्पन की प्रक्रिया से। देखिए आपको कुछ एक्टिविटी है, एट, एट्थ एक्टिविटी देखिए आप, इसमें सारा समझ में आ जाए आपको क्या चीज़ है। इसमें क्या कह रहा है, you will need a beaker और ए स्मॉल पैन। आपको क्या करना है, एक, एक बीकर की ज़रूरत है और एक छोटा सा पैन की ज़रूरत है, ठीक है। उनके बाद क्या करना है, a spoon, salt and water. उसके अलावा भी आपको एक चम्मच लेना है, नमक और जल लेना है, जितनी ज़रूरत है उसकी मात्रा में जल लेना है, ठीक है ना। Add one teaspoon of salt and stir it well. अब क्या करना है, उस पानी में आपको जो आधा कप जल, जो मीन्स क्या करना है, जो पानी लिया था आपने, इस बीकर में आपने पानी लिया, पानी में क्या किया, pour half of cup of water, इसमें पानी डाला, हाफ कप पानी डाला इसमें, पानी डालने के बाद इसमें आपने सॉल्ट डाला, उसके बाद इसको आप अच्छे तरीके से मिलाया। मिलाने के बाद आपने क्या किया कि इसको देखना है, क्या देखना है कि मैंने क्या बताया था, इनको अगर देखेंगे आप तो इसमें आपको सॉल्ट नहीं दिखाई देगा क्योंकि वो इसलिए डिजोल्व हो रहा है। तो आपको क्या करना है, आपको इसमें तब तक नमक मिलाते रहना है जब तक वो आपको दिखना ना, दिखना शुरू ना हो जाए। मीन्स आप इसमें एक चम्मच डाला आपने मिलाया, फिर एक चम्मच डाला फिर मिलाया, फिर एक चम्मच डाला फिर मिलाया, फिर डाला फिर मिलाया, तो एक टाइम ऐसा आएगा ना कि वो पानी में मिलना बंद हो जाएगा, बंद हो जाएगा ना। उसके बाद आप देखेंगे कि उसके बाद आपको नीचे सेटल डाउन होते हुए दिखाई देगा, मीन्स आपको दिखाई देने लगेगा कि फिर जो नमक है वो घुल नहीं रहा, वो नीचे जाकर बैठना शुरू हो गया, ठीक है। तो जब ये आपको दिखना शुरू हो जाएगा तो वो क्या कहलाएगा, उस सिचुएशन कहलाएगा आपका, या वो सॉल्यूशन कहलाएगा आपका कैसा, वो कहलाएगा सैचुरेटेड। क्या कहलाएगा वो आपका, सैचुरेटेड कहलाएगा। मीन्स उसको कहेंगे हम संतृप्त विलयन। मीन्स सैचुरेटेड सॉल्यूशन क्या होता है, सैचुरेटेड सॉल्यूशन वो होता है कि जिस सॉल्यूशन में वो जो आपका सॉल्ट है वो घुलना जो है वो डिजोल्व होना बंद हो जाए, ओके। तो उस सॉल्यूशन को क्या कहेंगे हम, सैचुरेटेड सॉल्यूशन कहेंगे, जिसे हिंदी में कहते हैं हम संतृप्त विलयन कहते हैं, ठीक है। इसके अलावा क्या है, उसमें और भी ज़्यादा नमक नहीं डिजोल्व हो सकता है, ठीक है। आपको समझ में आ गया सैचुरेटेड क्या है।
अब देखिए ये आपको ग्लास दिखाई दे रहा होगा, नमक भी दिखाई दे रहा है ना, ग्लास भी दिखाई दे रहा है। इसमें आप देखिए नीचे कुछ सेटल डाउन होता हुआ दिखाई दे रहा है, नमक दिखाई दे रहा है ना। इसमें क्या क्या आपने मिक्स करता गया, आपने मिक्स किया, आपने मिक्स किया, आपने मिक्स किया, चार पाँच बार आपने पाँच छः चम्मच दस चम्मच मिक्स किया, तो जितना अमाउंट ऑफ वाटर है उतना ही तो ये मिक्स होगा ना। अब ये सारे नमक को मिक्स करने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें अमाउंट ऑफ वाटर को इंक्रीज करना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा ना। अगर हमने क्या किया, इसको वाटर लेवल को दुगना या तीन गुना कर दिया या इतना अमाउंट कर दिया जो इससे वो ये सॉल्ट है वो इजली डिजोल्व हो जाए। मीन्स टोटली किस पे डिपेंड कर रहा है, वो क्वांटिटी ऑफ वाटर पे डिपेंड कर रहा है। ओके, मीन्स अगर लार्ज क्वांटिटी ऑफ वाटर है तो हम इजली उसमें डिजोल्व कर सकते हैं। समझ गए बात। अगर डिजोल्व नहीं हो रहा है, जहाँ तक वो डिजोल्व होना बंद हो गया तो उसको क्या कहेंगे हम, सैचुरेटेड सॉल्यूशन कहेंगे, जिसे हम संतृप्त विलयन कहते हैं। ओके, अब बात आती है कि आप ये चीज़ सोचें कि अगर जो जैसे बूझो थी, ये पहली थी जिसने बताया कि मैंने क्या किया, एक एक्टिविटी किया, एक्टिविटी करने के बाद मैंने पूरा नमक का पैकेट डाल दिया कम अमाउंट ऑफ कम अमाउंट ऑफ वाटर में, तो वो इजीली डिजोल्व नहीं हुआ या फिर हम रिकवर नहीं कर पाए जितना नमक था उसमें। ठीक है, तो उसके पास जो मिश्रण था उसके पास पर्याप्त मात्रा में या फिर जो कहते हैं ना कि एक सफिशिएंट क्वांटिटी में उसके पास क्या नहीं था, वाटर नहीं था, जिसके वजह से वो उसे कैसा सॉल्यूशन मिलना शुरू हो गया, सैचुरेटेड सॉल्यूशन मिलना शुरू हो गया। ओके, अब देखते हैं, चलिए हम भी देखते हैं, ट्राई करके देखते हैं क्या है। आप क्या करें, बीकर में कुछ क्या करें, उसमें पानी ले लें, उसमें नमक मिलाएं और तब तक इसे मिलाते रहें जब तक नमक घुल सके। अभी मैंने बताया था। उसके बाद क्या करना है, घुलने के बाद अब जब घुलना बंद हो जाए तो उसको क्या कह दिया हमने, सैचुरेटेड कह दिया। ठीक है, तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया। उसके बाद क्या करना है, आप उसको क्या करना है शुरू कर देंगे, फिर हीट करना शुरू कर देंगे। आपको आपको पता है सैचुरेटेड होने के बाद जो है उसके बॉटम पे जो है सरफेस पे वो सेटल डाउन होना शुरू हो जाएगा, नमक बैठना शुरू हो जाएगा, क्योंकि वो डिजॉल्व होगा ही नहीं, अनडिजॉल्व हो जाएगा। अनडिजॉल्व हो जाएगा ना, मतलब घुलेगा ही नहीं उसमें, तो वो उसके नीचे बैठना शुरू हो जाएगा। तो हम यही चीज़ देखते हैं उसमें कि जो आपका सैचुरेटेड है वो अनसेचुरेटेड सॉल्यूशन हो। अनसेचुरेटेड का मतलब क्या कि वो उसमें घुल सके इजीली, मीन्स पानी का जो वाटर लेवल है वो कैसा होना चाहिए, वो ज़्यादा होना चाहिए। अब इसमें क्या किया हमने, ये देखा कि उसको फिर वापस से जो सैचुरेटेड हो गया था, सैचुरेटेड होने के बाद क्या किया हमने, उसमें गर्म करना शुरू किया। तो गर्म करने करना शुरू किया तो हमने क्या देखा कि जो सैचुरेटेड हो गया था, सैचुरेटेड होने के बाद हमने गर्म किया तो हमने देखा कि जितना हमने सॉल्यूशन जो उनका डाला था, नमक का डाला था, वो ईजिली हमें रिकवर नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि हमने कम क्वांटिटी में वाटर को डिजोल्व किया था। ओके, आई होप यहाँ तक क्लियर होगा आपका।
एक बात आती है कि अगर हम बात करें अब सॉल्ट के अलावा, सॉल्ट के अलावा क्या पानी में इक्वल अमाउंट में कोई भी सॉल्युबल सब्सटेंस जो है आपका वो मिक्स होता है, डिजॉल्व हो जाता है। मीन्स अगर बात करें हम सॉल्ट के साथ साथ क्या ले लें इस बार, इस बार हम सॉल्ट के साथ लेंगे शुगर, ठीक है। कैसा लेंगे हम सॉल्ट के साथ साथ शुगर लेंगे। तो हम क्या देखते हैं, हमें ये देखना है कि दोनों का क्या सैचुरेशन, सैचुरेटेड पॉइंट जो है दोनों का सेम होता है। मीन्स वो सैचुरेटेड होना, संतृप्त होना क्या एक पॉइंट पे होता है या एक टाइम पे होता है या एक अमाउंट पे होता है, ये देखना है, ठीक है। उसके लिए क्या करना है आपको, आप वापस से क्या करेंगे, एक कप लेंगे, उसमें आप वाटर लेंगे। वाटर लेने के बाद क्या करेंगे आप, एक में आप मिक्स करेंगे क्या, शुगर को मिक्स करेंगे, एक में आप मिक्स करेंगे क्या, सॉल्ट को, अनटिल सैचुरेटेड, जब तक सैचुरेटेड ना हो जाए। मीन्स आप उसमें डालते रहेंगे डालते रहेंगे जब तक वो घुलना बंद ना हो जाए। आपने एक से दो स्पून, तीन स्पून, चार स्पून, पाँच स्पून जितने भी डाला आपने, फाइव स्पून के अप्रोक्स में आपने इसमें डाला, और इसमें फाइव फाइव स्पून के अप्रोक्स में आपने इसमें डाला शुगर। तो आपने क्या देखा, क्या सेचुरेटेड होना शुरू हो गया दोनों? अगर नहीं हुआ तो हम फिर देखें हमने क्या किया, फिर से वापस से उसमें सॉल्ट को मिक्स किया, फिर उसके बाद हमने शुगर को मिक्स किया। तो आपको एक टेबल दिखाई दे रहा होगा, ये टेबल जो 5.2 का टेबल है, इस टेबल में आपको क्या बनाना है, सब्सटेंस है, एक सॉल्ट है, एक शुगर है, ठीक है। इसके अलावा और भी बहुत सारा चीज़ आप ले सकते हैं। उसका देखेंगे number of spoon of substance that dissolve in water, water में कितना सब्सटेंस जो है वो डिजोल्व हो रहा है, वो चीज़ आपको फाइंड आउट इसमें से करना है, ओके। उसके बाद आपको रिकॉर्ड करना है, आपको इसके इस टेबल में रिकॉर्ड करके इसके बारे में इसके बारे में बताना है कि कौन सा कैसे किस टाइम में या कितने अमाउंट में सैचुरेटेड हुआ है, ओके। सो आपका ये चैप्टर आज कंप्लीट हो गया है। अब बात करें कुछ की कीवर्ड्स का, कीवर्ड्स के लिए देख लें आप। कीवर्ड्स के लिए फर्स्ट क्या आपका चूर्निंग है, मीन्स मंथन हो गया आपका, कंडेंसेशन संघनन, डिकेंटेशन मीन्स हो गया आपका निस्तारण, उसके बाद वाष्पन, इवोपरेशन, फिल्ट्रेशन निस्यंदन, हैंड पिकिंग हस्तचयन। बात लें उसका सैचुरेटेड, जो आपका सैचुरेटेड सॉल्यूशन है, संतृप्त विलयन हो गया आपका, सेडिमेंटेशन अवसादन, सिविंग, सिविंग का मतलब वो था आपका क्या, जो आप चन्नी छलनी यूज़ करते हैं ना चाय बनाने के लिए, वो होता है सिविंग, ओके। इसको हिंदी में चालन कह सकते हैं। सॉल्यूशन की बात करें विलयन है, थ्रेसिंग को थ्रेसिंग कहते हैं, विनोइंग का मतलब कहते हैं आपको, वो कहते हैं निष्पावन, जो आपने बताया था हाइट पे, कुछ हाइट पे से जो आपने क्या किया था, जो मिक्सर था उनको आपने नीचे नीचे गिराया था और वो एयर के साथ वो दोनों सेपरेट हुआ था, ओके। सो ये आपका पॉइंट आज, ये चैप्टर आपका आज फिनिश हो गया, ओके। हम मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, जिसमें आपको मैं इनका एक्सरसाइज कंप्लीट करवा दूंगा, ओके। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो आप इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, आप इजीली वहाँ से देख सकते हैं अगर आपने पिछले लेक्चर अटेंड नहीं किया है तो, okay. Thanks, thanks for watching.